जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि खरमास वर्ष 2020 का कब से शुरू होने जा रहा है और यह कब तक रहेगा। खरमास को क्यों अशुभ माना जाता है, इसके पीछे की एक पौराणिक कथा है, उसके बारे में भी हम जानकारी देंगे। साथ ही साथ हम बताएंगे कि खरमास के महीने में हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, खरमास से जुड़ी हम संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि कुछ ही दिनों के बाद खरमास आरंभ होने जा रहा है। हिंदू धार्मिक मान्यताओं के अनुसार खरमास में शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं, खरमास को अशुभ माना जाता है। इसके पीछे की एक पौराणिक कथा है, आप लास्ट तक मेरे साथ बने रहेंगे, मैं लास्ट में पौराणिक कथा की जानकारी दूंगी। तो खरमास शुरू होते ही मांगलिक कार्यों पर रोक लग जाती है। सूर्य का धनु राशि में प्रवेश होना ही खरमास कहलाता है। सूर्य का धनु राशि में गोचर आरंभ होते ही खरमास लग जाएगा। सूर्य का राशि परिवर्तन धनु संक्रांति के नाम से भी जाना जाता है। खरमास में विवाह, मांगलिक और शुभ कार्य वर्जित माने जाते हैं। खरमास में घर में नई चीज़ों को भी खरीद कर नहीं लाया जाता है। वाहन, मकान, दुकान, कीमती आभूषण या महंगे गैजेट्स आदि खरीदने का विचार कर रहे हैं तो आप खरमास शुरू होने से पहले ही खरीद लें। आप चलिए, आप जानते हैं कि खरमास कब से शुरू हो रहा है, तो आपको बता दें कि 15 दिसंबर से खरमास शुरू हो जाएगा। तो आपको जो कुछ भी खरीदारी करनी है आप 15 दिसंबर से पहले ही कर लें, क्योंकि इन कार्यों के लिए 15 दिसंबर के बाद कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं है। लेकिन आपको बता दें कि खरमास में तीर्थ यात्रा करना सबसे उत्तम मास माना गया है। खरमास का समापन मकर संक्रांति पर होता है। मकर संक्रांति का पर्व पंचांग के अनुसार 14 जनवरी 2021 को मनाया जाएगा। मकर संक्रांति का विशेष धार्मिक महत्व माना गया है। इस दिन सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करते ही मांगलिक और शुभ कार्य आरंभ हो जाएंगे। इसके बाद शादी विवाह के कार्यक्रम भी शुरू हो जाएंगे। चलिए अब जानते हैं कि खरमास को अशुभ क्यों माना जाता है, साथ ही साथ खरमास को दूषित माह बोला जाता है। तो इसके पीछे की पौराणिक कथा क्या है वो चलिए जानते हैं। तो एक बार सूर्य देवता अपने सात घोड़ों के रथ पर सवार होकर ब्रह्मांड की परिक्रमा करने के लिए निकल पड़ते हैं। इस दौरान उन्हें कहीं पर भी रुकने की इजाज़त नहीं थी। यदि इस दौरान वो रुक जाते तो जनजीवन भी ठहर जाता।
परिक्रमा शुरू की गई, लेकिन लगातार चलते रहने के कारण उनके रथ में जूते घोड़े थक जाते हैं और घोड़ों को प्यास लग जाती है। घोड़ों की उस दयनीय दशा को देखकर सूर्यदेव को उनकी चिंता हो गई और वो घोड़ों को लेकर एक तालाब के किनारे चले गए ताकि रथ के घोड़ों को पानी पीने को मिल सके। लेकिन उन्हें तभी यह आभास हुआ कि अगर रथ रुका तो अनर्थ हो जाएगा, क्योंकि रथ के रुकते ही पूरा जनजीवन भी ठहर जाता। लेकिन घोड़ों का सौभाग्य ही था कि उस तालाब के किनारे दो खर मौजूद थे। खर गधे को कहा जाता है। भगवान सूर्यदेव की नज़र उन गधों पर पड़ती है और वो अपने घोड़ों को पानी पीने व विश्राम करने के लिए वहीं तालाब किनारे छोड़ देते हैं और घोड़ों की जगह पर खर यानी गधों को अपने रथ में जोड़ लेते हैं। लेकिन खरों के चलने की गति धीमी होने के कारण रथ की गति भी धीमी हो गई। फिर भी जैसे तैसे किसी तरह एक मास का चक्र पूरा होता है। उधर तब तक घोड़ों को भी काफ़ी आराम मिल चुका होता है। इस तरह यह क्रम चलता रहता है और हर सौर वर्ष में एक सौर मास खरमास कहलाता है, जिसे मलमास के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थी खरमास के पीछे की पौराणिक कथा। इसके साथ ही मैंने आपको बता दिया कि खरमास में क्या नहीं करना चाहिए। अब चलिए जानते हैं कि खरमास के दौरान क्या उपाय करना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो खरमास के महीने में भागवत गीता, श्री राम की पूजा, कथावाचन और विष्णु भगवान की पूजा करना शुभ माना जाता है। दान, पुण्य, जप और भगवान का ध्यान लगाने से कष्ट दूर हो जाते हैं। इस माह में भगवान शिव शंकर की आराधना करने से कष्टों का निवारण होता है। शिव जी के अलावा मलमास में भगवान विष्णु की पूजा भी फलदायी मानी जाती है। इसके अलावा खरमास के महीने में सूर्य देव को अर्घ भी दिया जाता है। ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर तांबे के लोटे में जल लेकर जल के साथ आप उसमें रोली डालें, लाल फूल अगर है लाल फूल डालें और उससे सूर्य देव को अर्घ दे तो बहुत शुभ फलदायी होता है। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.